नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Petrol diesel की कीमतों में नहीं होगी कमी, निर्मला सीतारमन। Petrol diesel की आसमान छूती कीमतों से कोई राहत नहीं मिलने वाली है। बता दें, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने खुद यह बात स्पष्ट कर दी है। वित्त मंत्री ने Petrol diesel की कीमतों में लगातार हो रहे इजाफा के लिए पूर्ववर्ती कांग्रेस नीत संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन सरकार को जिम्मेदार ठहराया है। बता दें, निर्मला सीतारमन ने सोमवार को कहा कि पेट्रोलियम पदार्थों की कीमतों को नियंत्रित रखने के लिए एक पॉइंट चार चार लाख करोड़ रुपए के तेल ब्रांड बेचे। केंद्रीय वित्त मंत्री ने कहा कि वह यूपीए सरकार के उस खेल में नहीं पड़ेगी। उन्होंने कहा कि यूपीए सरकार ने तेल के ब्रांड जारी किए और उसका बोझ भारतीय जनता पार्टी सरकार को झेलना पड़ रहा है। झारखंड में अगले दो दिन मानसून पूरी तरह सक्रिय रहेगा। बता दें, मौसम विभाग के मुताबिक झारखंड में मानसून की उत्तर दक्षिण टर्फ लाइन समुद्र तल से डेढ़ किलोमीटर ऊपर सक्रिय है। इस वजह से रांची, हजारीबाग, रामगढ़, खूंटी, बोकारो, धनबाद, देवघर, दुमका, गोड्डा, गिरिडीह, साहिबगंज और पाकुड़ के कई इलाकों में भारी बारिश के आसार हैं। इसके साथ ही बिजली कड़कने और वज्रपात की भी आशंका है। झारखंड के अन्य जिलों में भी हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होने की संभावना है। Birsa kisan के रूप में जाने जाएंगे झारखंड के अंठावन लाख किसान। Birsa kisan अब नाम के अनुरूप किसानों की समृद्धि के नए युग के वाहक बनेंगे। बता दें, किसानों को नई पहचान और सम्मान देगी। इसी के तहत मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर कृषि विभाग एक नए युग की शुरुआत करने और अधिक से अधिक गरीब किसानों को कृषि योजनाओं के तहत लाने का प्रयास कर रहा है। राज्य के करीब अंठावन लाख किसानों को Birsa kisan के रूप में पहचान देने के कार्य को मूर्त रूप देने में विभाग जुट गया है। बता दें, Birsa kisan के तहत किसानों को एक यूनिक आईडी के साथ पंजीकृत किया जाएगा, जिसमें आधार कार्ड, मोबाइल और बचत खाता संख्या आदि अनिवार्य होंगे। साहिबगंज के बाढ़ प्रभावित इलाकों से लोगों को राहत शिविर में जाने की अपील। गंगा के बढ़े जलस्तर के कारण साहिबगंज जिले के विभिन्न क्षेत्रों में बाढ़ की स्थिति उत्पन्न हो गई है। बता दें, सोमवार को बाढ़ प्रभावित इलाकों का राजमहल सांसद विजय हंसदा, साहिबगंज डीसी रामनिवास यादव समेत अन्य सीनियर अधिकारियों ने दौरा किया। इस दौरान बाढ़ में फंसे लोगों के बीच राहत सामग्री वितरण किया गया। वहीं लोगों से राहत शिविर में जाने की अपील भी की गई। झारखंड में भाजपा की Jan ashirwad Yatra शुरू। विकास व उत्थान के संकल्प के साथ सोमवार को भाजपा की Jan ashirwad Yatra की शुरुआत कोडरमा से हुई। बता दें, सांसद सह राष्ट्रीय उपाध्यक्ष अन्नपूर्णा देवी को केंद्रीय मंत्रिमंडल में शिक्षा राज्य मंत्री बनाए जाने के बाद सम्मान में यह यात्रा निकाली गई। यात्रा की शुरुआत सुबह करीब 10 बजे अन्नपूर्णा के चाराडीह स्थित आवास से हुई। इस दौरान उन्होंने नई शिक्षा नीति, ओबीसी आरक्षण और अंत्योदय पर विचार रखे और विपक्ष दलों पर निशाना साधा।
सावन की आखिरी सोमवारी पर रजरप्पा मंदिर में उमड़े श्रद्धालु। सावन की अंतिम सोमवारी पर झारखंड के रामगढ़ जिले के रजरप्पा मंदिर से सिद्धेश्वर धाम तक कांवड़ यात्रा निकाली गई। इस दौरान बड़ी संख्या में श्रद्धालु रजरप्पा मंदिर पहुंचे, जहां दामोदर वैली संगम स्थल से जल उठाव कर रजरप्पा स्थित 20 फीट के शिवलिंग पर जलाभिषेक किया। बता दें, श्रद्धालु जल लेकर क्षेत्र के विभिन्न शिव मंदिरों के लिए रवाना हुए। इस दौरान कांवरियों का जत्था रजरप्पा से नाचते, झूमते व गाते हुए शिवालय मंदिरों में पहुंचकर जलाभिषेक किया। hockey खिलाड़ी निक्की को रेलवे में प्रमोशन। टोक्यो ओलंपिक में भारतीय महिला hockey टीम में शामिल निक्की प्रधान को रेलवे बोर्ड ने प्रमोशन दिया है। बता दें, अब निक्की गजेटेड अफसर बन गई है। झारखंड की निक्की प्रधान और सलीमा टेटे ने ओलंपिक में शानदार प्रदर्शन किया था। बता दें, दोनों रांची रेल मंडल की खिलाड़ी हैं। इस उपलब्धि पर रेलवे ने निक्की प्रधान को चीफ यार्ड मास्टर हटिया से प्रमोशन देते हुए रांची रेल मंडल के स्पोर्ट का ओएसडी बनाया है। झारखंड में mohharam की सरकारी छुट्टी में बदलाव। झारखंड में mohharam की सरकारी छुट्टी में बदलाव किया गया है। बता दें, अब झारखंड के सरकारी कार्यालयों में mohharam का अवकाश 20 अगस्त को होगा। कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग ने सोमवार की इसकी अधिसूचना जारी कर दी है। पूर्व में 19 अगस्त को अवकाश की घोषणा की गई थी। बता दें, केंद्र सरकार की ओर से mohharam की छुट्टी 20 अगस्त को घोषित किए जाने के बाद अब राज्य सरकार ने भी 20 अगस्त को mohharam की छुट्टी की घोषणा कर दी है। चतरा में सीआईएसएफ व भू रैतियों के बीच झड़प। चतरा जिले के टंडवा थाना क्षेत्र के नई पारम गांव में सोमवार को सीआईएसएफ और भू रैतियों के बीच हिंसक झड़प हो गई। बता दें, इसमें कम से कम छह महिलाएं जख्मी हो गई हैं। जख्मी महिलाओं में से तीन की स्थिति नाजुक बताई जा रही है। घटना के बाद एनटीपीसी एरिया में सुरक्षा बल बढ़ा दी गई है। दरअसल एनटीपीसी प्रबंधन सुरक्षा बल के साथ लैंगून टू का निर्माण कार्य करने नईपराम गांव पहुंचा था। झारखंड में 35 नए केस मिले हैं, जो रांची से 11, धनबाद से तीन, रामगढ़ से दो, पलामू से एक, देवघर से एक, गुमला से एक, लोहरदगा से तीन, जामताड़ा से ग्यारह, साहिबगंज से दो मिले हैं। झारखंड में कुल active case की संख्या 236 है। भारत में चौबीस हज़ार छः सौ बानवे नए केस मिले हैं। भारत में कुल active case की संख्या तीन लाख बासठ हज़ार आठ सौ उनचास है। झारखंड में active case रांची 106, पूर्वी सिंहभूम 9, हजारीबाग तीन, बोकारो तीन, धनबाद उनतीस, रामगढ़ आठ, पश्चिमी सिंहभूम छः, कोडरमा तीन, पलामू एक, देवघर तेरह, गुमला दो, गिरिडीह एक, लातेहार दो, खूंटी दस, सरायकेला खरसावां तीन, सिमडेगा जीरो, गढ़वा तीन, लोहरदगा तीन, चतरा दो, गोड्डा तीन, जामताड़ा ग्यारह, साहिबगंज छः, दुमका दो और पाकुड़ में सात मरीज एक्टिव हैं।
रांची में कोरोना महामारी के खात्मे के लिए किन्नर समाज करेगा महारुद्राभिषेक यज्ञ। अब तक आपने किन्नर समाज से जुड़ी एक से बढ़कर एक कहानी सुनी होगी, लेकिन आपने अभी तक किन्नर समाज की ओर से आयोजित किए जाने वाले महारुद्राभिषेक नहीं देखा होगा। आपको बता दें कि आगामी 21 अगस्त को यह महारुद्राभिषेक होने जा रहा है। तीसरा लिंग उत्थान समिति और महाकाल मंदिर उज्जैन की आचार्य अमरजीत ने बताया कि किस मंदिर में महारुद्राभिषेक किया जाना है, यह सावन की आखिरी सोमवारी के शाम में तय होगा। इसके बाद कार्यक्रम के लिए समाज के लोग इकट्ठा होंगे। गुमला के रायडीह के हार्डकोर नक्सली गिरफ्तार। गुमला जिला अंतर्गत रायडीह थाना की पुलिस ने भाकपा माओवादी के हार्डकोर नक्सली रायटोली बिरकेरा गांव के बंधनु महतो उर्फ अवतार को गिरफ्तार कर पूछताछ कर रही है। बता दें, पुलिस ने बंधनु को लुरुकोना गांव से पकड़ा है। वह एक महीने से लुरुकोना गांव में छिप कर रह रहा था। 15 जुलाई 2021 को भाकपा माओवादी का शीर्ष नेता 15 लाख का इनामी बुधेश्वर उरांव पुलिस के साथ हुए मुठभेड़ में कोचागानी जंगल में मारा गया था। बुधेश्वर के मारे जाने के बाद 14 से 15 नक्सली जान बचाकर भाग निकले थे। इसमें बंधनु महतो उर्फ अवतार भी था। रांची जिला प्रशासन का आदेश, संक्रमित मरीजों का अब घर पर नहीं होगा इलाज। रांची में कोरोना के बढ़ते मामले के बाद जिला प्रशासन ने निर्णय लिया है कि अब किसी भी कोविड के मरीज को होम आइसोलेशन पर नहीं रखा जाएगा, बल्कि ऐसे मरीजों को चिन्हित करने के बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया जाएगा, ताकि किसी भी तरह की लापरवाही न हो और कोरोना के मामले न बढ़े। इसके लिए इंसिडेंट कमांडर को दिशा निर्देश दिया गया है। मारवाड़ी स्कूल में रोस्टर के तहत बुलाए जा रहे विद्यार्थी। मारवाड़ी प्लस टू स्कूल में तीन विद्यार्थियों के कोरोना पॉजिटिव होने के दो दिन बाद बदली हुई व्यवस्था के तहत सोमवार को विद्यार्थियों के लिए स्कूल खुला। बता दें, अब रोस्टर के तहत विद्यार्थियों को बुलाया जा रहा है। सोमवार को 128 विद्यार्थियों की उपस्थिति स्कूल में थी। किसी किसी कक्षा में एक बेंच पर एक और किसी कक्षा में एक बेंच पर अधिकतम दो विद्यार्थी के बैठने का व्यवस्था स्कूल प्रबंधन ने की है। गढ़वा जिला में मेढक मेढकी की शादी। झारखंड के गढ़वा जिले में एक बार फिर अनोखी परंपरा का निर्वहन किया गया। बता दें, यहाँ मेढक मेढकी की अनोखी शादी कराई गई। इस शादी में गांव वाले बाराती बने। बता दें, उन्नीस सौ छियासठ के अकाल को आज तक गांव वाले नहीं भूल पाए हैं। फिर से वह अकाल न दोहराए, इसलिए गांव वाले तब से हर साल इस शादी का आयोजन करते हैं। गढ़वा के मेराल प्रखंड के बन्ना गांव में एक बार फिर अनोखी शादी कराई गई है। गांव में बने दुर्गा मंडप को सजाया गया। वहां महिला, पुरुष और बच्चे सभी बाराती बने।
मुख्यमंत्री ने atal Bihari वाजपेयी की पुण्यतिथि पर किया नमन। राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने देश के पूर्व प्रधानमंत्री भारत रत्न स्वर्गीय atal Bihari वाजपेयी की पुण्यतिथि पर उन्हें नमन किया। उन्होंने कहा कि प्रखर राष्ट्रवादी, लोकप्रिय जननेता, भारतीय राजनीति में अपने आचरण से लोकतांत्रिक मूल्यों की पूर्ण स्थापना करने वाले पूर्व प्रधानमंत्री भारत रत्न श्रद्धेय atal Bihari वाजपेयी को उनकी पुण्यतिथि पर विनम्र श्रद्धांजलि है। Paris Olympic की तैयारी अभी से Arjun Munda. केंद्रीय मंत्री और भारतीय तीरंदाज संघ के अध्यक्ष Arjun Munda प्रधानमंत्री की तरफ से ओलंपिक में भाग लेने वाले खिलाड़ियों से मुलाकात कार्यक्रम में मौजूद थे। बता दें, Arjun Munda ने कहा कि प्रधानमंत्री ने टोक्यो ओलंपिक में जाने से पहले खिलाड़ियों की हौसला अफजाई की, अब आने के बाद भी उनका उत्साह बढ़ा रहे हैं। Arjun Munda ने कहा कि ऐसा पहली बार हुआ है कि देश के प्रधानमंत्री ने एक एक ओलंपियन से मुलाकात कर उनसे बात की और बहुत सारी बातें साझा की। काम करने लेह लद्दाख गए मजदूरों से मारपीट। मजदूरी मांगने पर मेट और उनके गुर्गों ने बीते 24 जुलाई को लेह लद्दाख में पाकुड़िया के पलियादाहा के करीब 31 मजदूरों को बेरहमी से पिटाई कर दी है। बता दें, मारपीट से सभी मजदूर गंभीर रूप से जख्मी हैं। इन मजदूरों ने 12 अगस्त को एसपी को आवेदन देकर न्याय की गुहार लगाई है। पीड़ित मजदूर कासिम अंसारी ने बताया कि दुमका के दोमाहानी गांव निवासी लेबर मेट अलाउद्दीन अंसारी इसी वर्ष मार्च महीने के पहले सप्ताह पलियादाहा गांव आया था। अच्छी मजदूरी दिलाने के नाम पर मजदूरों को लेह लद्दाख ले जाने की बात कही थी। देवघर का जसीडीह रेलवे स्टेशन बनेगा वर्ल्ड क्लास। रेल मंत्रालय ने रेल लैंड डेवलपमेंट अथॉरिटी के माध्यम से देश के 109 रेलवे स्टेशनों को रीडेवलपमेंट करने की योजना बनाई है। इसमें झारखंड के जसीडीह, धनबाद और टाटा नगर रेलवे स्टेशन को शामिल किया गया है। बता दें, रेल लैंड डेवलपमेंट अथॉरिटी के इस रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट में जसीडीह स्टेशन को वर्ल्ड क्लास स्टेशन के रूप में विकसित किया जाएगा। गांधीनगर व बनारस स्टेशन के तर्ज पर जसीडीह स्टेशन को विकसित किया जाएगा। अस्सी उत्कृष्ट स्कूलों के लिए शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति में अनियमितता। झारखंड के अस्सी उत्कृष्ट विद्यालय के लिए स्नातक प्रशिक्षित शिक्षक और स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति का आदेश जारी हो चुका है। इसमें भारी अनियमितता की बात सामने आ रही है। बता दें, मृत शिक्षक भी उत्कृष्ट विद्यालय में शिक्षक बना दिए गए हैं। वहीं हाई स्कूल के शिक्षकों को भी जिला कैडर से बहाल प्रतिनियुक्त कर दिया गया है। इतना ही नहीं, जो शिक्षक जिस विषय के हैं उस विषय को छोड़ दूसरे विषयों में उनकी प्रतिनियुक्ति की गई है। जो शिक्षक इसके लिए आवेदन भी नहीं किए थे उन्हें भी दूसरे स्कूलों में भेज दिया गया है। बता दें, राज्य भर में कई स्कूल तो ऐसे हैं जहां से सभी शिक्षकों को उत्कृष्ट विद्यालय में प्रतिनियुक्ति किया गया है। धन्यवाद।